आगे बिस्म लाइर रख्मान रहीम अस्सालाम उलाइकूम आज मैं शाशलिक बना रहे हूं जट पड बन जाती है इसके लिए मैंने एक पैन लेके तीन से चार टेबिलिस्पून तेल के डाल दिये इसको गरम करने लग दिया है ये आदर ब्रेस्ट लेके मैंने इसका मैंने क काट लिये थे छोटे इमें इसको फ्राइब करूंगी इसमें और इसमें मैं अद्रक लशन का पॉडर डालूंगी आप फ्रेश भी इस्तेमाल कर सकती है लेकि मेवास पॉडर मुझे पॉडर में असानी रहती है रमदान का महीन है आपको पता है जो काम फट फट हो जाए क्वाटर टी स्पून लेशन का पॉडर और क्वाटर टी स्पूनी अद्रक का पॉडर इसके साथ मैं इसको घूंग दोंगी यह देखें अच्छी तरह फ्राई हो गई है अब मैं इसमें एक टेबिल स्पून सोया सॉस गालूंगी और दो टेबिल स्पून चिल्दी सॉस एक टेबिल स्पून से रका अधर टेबिल स्पून को टीवी लाल मिर्च क्योंकि स्पाइसी शाशलिक है मिर्चे कम ज्यादा आप कर सकते हैं देखें जितने आपके में खाई जाती है यह अच्छी तरह मिक्स कर लोगी इसको नमक डालूंगी सॉसेज में नमक होता है तो बहुत इतियास से देखके डालना है नमक इसमें अब मैं नमक डालूंगी नमक कम हिसाब से डाले कम ज्यादा कूंकि सॉसेज में भी नमक है इसमें चिली सॉस गार्डिक सॉस भी जाईगी अबर चिली सॉस जाचूकि है गार्डिक सॉस और कैचप चिकन ये मशल्ला फ्राई हो गई है अब मैं इसमें प्याज है और शिम्ला मिर्च और हरी मिर्च तीन हरी मिर्चे लेली मैंने इस तरह मैंने काट के डालनी इसको हलका सा फ्राई करूंगी इसके साथ भी चिली गाल्डिक सॉस जानेंगी तकरीबन 5-6 तेविर स्पून डलेगा चिली गाल्डिक सॉस और ये केचप केचप डालेंगी तकरीबन ये भी 5-6 तेविर स्पून केचप के डालेंगी मैं दरसी वाइप पेपर डालोंगी और काली मर्चे जरसी डालूंगी दो टे बिली स्पून केचप केऊ डालूंगी ये वाइट पेपर डालूंगी आदा टी स्पून और काली मर्चे आदर की स्पून काली मर्चे डालूंगी जट पेपर तैयार हो जाती है मिक्स करती है मैंने सब तीस अब ये कॉन फिलोर गोलव है मैंने एक टेबिल स्पून कॉन फिलोर इसको पांच मिन्ट दम पर रखूंगी हलकी आज पर आदा का पानी का और डालूंगी आदा का पानी का और डालूंगी है इस दरा सीधेर पक्ते दूए इपर मैं दिखातू आपको अब ये देखें माशालला से ये गाड़ी होगी अब मैं निकाल के लिखातू इसको ये शाशलिक तयार हो गई है माशालला से बहुत ही अच्छी खुच्बु आ रही है इसको जरूर ट्राई कीजिए मैंने चाबलों के साथ ही इसको खाया जाता है मैंने राइस के साथ मुझे दौाओं में याद रखिए मेरी फैमिली को दौाओं में याद रखिए जदाक अल्लाओ खैर